साथ्यों नमस्कार, गडवाधी तेश्णी के सभा के चुनाओ साथ तारिक को निश्चित हो गए हैं, अब काउंड़ान शुरू हो गया है, कल साथ नवंबर है, दोनों दल, दोनों पैनल, पैनल 1, पैनल 2 के सभी पताधीकारी बड़े चोशोर से इस चुनाओ अभिहान में लगे हुए हैं, और कोविट काल के बाद जो डिट वर्ष का लगभग लॉकडाउन रहा है, और बड़ा चैलेंजिंग समय रहा है, उसमें पिछली कारकारणी को इस बार एक वर्ष आठ मेने का समय अधिक मिला, कुल मिलाकर उनका कारकाल तीन साल और आठ मेने का रहा, और यह संभव भी नहीं था कि चुनाओं समय पर हो सकें, क्योंकि कोविट चैलेंजिंग कोविट टाइम था, हमने बहुत साथियों को खोया हमारे अध्यक्ष महबबसी राना जी हमारे बीच से बिदा हो गए, बहुत साथी हमारे बीच से चले गए, मैं नाम लिना चाहूं तो बहुत लंबी फैरिस थे, बहुत दुखकी बात है, हम लोगों ने अपनों को को खोया है, सभी ने अपनों खोया है और गड़वा हिद्धेशिन सावाने भी बहुत बड़ी संख्या में लोगों को खोया है बहुत दुख की बात है सभी आत्माओं को मेरी तरफ से शद्धान जली कल का चुनाओ साथियों बहुत महत्तुपूर्ण इस लिहाद से भी है कि पहले के मुकाबले इस बार बहुत सक्रियत है इस चुनाओं में देखने को मिली है जो एक बहुत अच्छा लक्षन है क्योंकि किसी भी सामाजिक दाएरे में अगर कोई समाज के विक्ती सक्रिया तैसे अपनी भूमी का निभाते हैं तो एक बहुत अच्छा लक्षन होता है कि अपने समाज के लिए अपनी community के लिए अपने बिरादरी इस चुनाओं की एहमेद और जादा महरत पूर्ण हो गई है अन्नी चुनाओं की तरह और ये पहली बार देखने को मिल रहा है कि ये चुनाओं इस तरीके से रड़े आ रहे हैं मानू कोई विश्व विद्याले की चुनाओं हो या कॉलेज माहर विद्याले की चुनाओं हो और ये अच्छी बात है और जिस तरीके से इस चुनाओं में आपसी सामंजस और समरस्ता का महाल है वाक विबाद जरूर है मतवेद जरूर है लेकिन मनभेद नहीं है ये एक बहुत अच्छा लक्षण है और हम यहीं उमीद करते हैं कल के चुनाओं भी शांती पूर्ण संपन होंगे हर वर्ष के तरह हैं क्योंकि अल्टिमेटली हमें तो एक ही मंच पे मिलना है और अपने समाज की समस्याओं के निराकरण के लिए मिल यूलकर आगे बढ़ना है इस बार दो पैनल चुनाओं में हैं पैनल नंबर एक और पैनल नंबर दो पैनल नंबर एक में अजहेश सिंग बिष्ठ है युवा अध्यक्ष और महासचीव भी द्वारी का पुशाद बढ़ जी है वो भी काफी करमठ साती हैं दूसरे पैनल नंबर दो में शैलिंदु सिंग है जो अध्यक्ष पत के लिए चुनाओ लड़ रहे हैं और महामंत्री पत पर दिवर्ट वान जो महासचीव है पवन में अठानी जी चुनाओ लड़ रहे हैं उनका पैनल है जिसमें कारकार्णी के सदस्या और बदों पर भी लोग लड़ रहे हैं चुनाओ तो ये चुनाओ बहुत महत्यपूर्णे उन्नेसो तेईस की संस्था को आज लगभग नब्भे वर्ष हो गए और हमारे जो पूरवज हैं उनके जो उनकी जो महनत थी इस संग्ठन को इस सभा को इस भववन को बनाने में उसके काम को हम लोग आगे बढ़ा रहे हैं मिल जूल करके अपने उद्देश की प्रती लक्षन इधारित करके आज मूलता है गड़वाल भववन में कब्दे का प्रश्ट गड़वाल भवन में जो एक हाउस्टेक्स की समस्या जो पचासी लाग तक पहुंच गया है दो महत्वपूर्ण सवाल हैं जिन पर आगे लड़ाई लड़नी है और इसले भी बहुती कठिन और चुनौती पूर्ण है क्योंकि एक मामला कोट में है और एक हमें विभाग से इसे लड़ना है और जब तक कब्दा रहेगा तब तक हाउस्टेक्स को कमर्शियल एंगल से जोड़कर देखा जा रहा है तो यह दो बहुत महत्वपूर्ण सवाल है जिन पर लड़ाई आगे जारी रखनी है जो भी पैनल चुनाव जीतता है इसके अलावा संस्था के और भी बहुत सारी उद्देश है जैसे सामाजिक क्षेत्र में सांस्कृतिक क्षेत्र में मेडिकल सुविधाओं की विवस्था करने के सवाल पर हमारे जो समाज के बच्चे हैं उनकी शिक्षा, उनकी कांसिलिंग को लेकरके जो एक शुरुबात की गई अच्छी शुरुबात है प्रशेंशनी है उसको आगे बढ़ाने के लिए और बहुत सारी चीजें जो समाज से जूड़ी हुई हैं उनने आगे बढ़ाने के लिए लक्ष पर पहुंचाने के और ऐसे चुनाव में सभी प्रत्याश्यों को जो हम समझते हैं कि काबिल हैं, उप्युक्त हैं, उनके नक्षमता है, एनर्जी है, एन्थूजियाजम है, तो हर चुनाव में सभी लोगों को बारी-बारी से मौका मिलना चाहिए. और मैं समस्ताओं की बढ़ियत तब रहेगा, कि तो इस बार चुनाव में लड़ रहे हैं, खास वर से महत्त पूर्ण पतों पर, वो अपनी पारी तीन साल की पूरी करके, अपना maximum contribution दे करके, स्वते ही किनारे हो जाए अगली बार नए लोगों को चांस दें, क्योंकि प्रज नया विक्ति पत पर आता है, वो नई शक्ति और ताकत और श्रमता के साथ चुनाव रहता है, अक्सर यह देखा गया है कि जब repetition होता है, तो जो पुरानी बाड़ी होती है, पुरानी लोग होती है, वो कई मामलों में उनका रवयत, उनका द्विष्टकुन बदल जाता है, इसा हर मामले में नहीं होता, लेकि कुछ मामले में होता, तो मेरे तो यही मानना है कि नए लोगों को चांस मिलना चाहिए, और चुनाव में बदलाओ की धारा को प्रात्मित्ता देनी चाहिए, तो जहां तक मेरा अपने व्यक्तिक रिष्टकुन है, मैं पैनल नंबर एक क समाज की ही लोग हैं, कोई आपसी विद्वेश नहीं है, कोई मन्भेत नहीं है, मत्भेत विचारों को ले करके या कुछ पॉलिस पर कारक्रम पर हो सकते हैं, तो मैं पैनल नंबर एक को समर्तन कर रहा हूं, मेरा आप सबसे यही निवेदन अन्रोद है कि साथ तारीक को पै बनाएंगे, ताकि एक नई परमपरा गड़वाल भावन के लिए हम स्थापित कर सकें, और जो दो महत्वपूर्ण बुद्धे हैं, उन पर लड़ाई को बहुत मजबूत ही से आगे बढ़ा सकें, साथ साथ, जो उनका मेनिफेस्ट हो है, जिसमें उनने मेंबर्शिप खो कि मेंबर्शिप खोली जाए, मेंबर्शिप के माध्यम से हम लोग ज्यादा से ज्यादा लोगों को अलग अलग शेत्रों के जो हमारे काबिल लोग हैं, वो इस संस्था से जुड़े था कि हम गड़वाल हिताशिय सभा को नई बुलंदियतों ले जा सकें, तो मेरा इतना ह ही कहना है कि पैनल नंबर वन को अब अधिक से धिक मतों से विजी बनाएं, युवा साथियों को मौका दें और जिने मौका मिल चुका है, उनकी बजाए नहे लोगों को मौका दें ताकि हर बार नई टीम आ सके और नई इस फूर्ती और तज़ुर्वे के साथ पुराने सा है कि नई टीम को सहीयोग करें, चुनाओ के बाद अपने मन भेद बुला दें और गड़वाल इतैशनी सभा, गड़वाल भावन के उद्देशों को आगे बढ़ाने के लिए मजबूती से काम करें, हमारे मतभेद हो सकते हैं, लेकिन मन भेद कभी नहीं होने चाहिए, गड़वाली टेशनी सभा के नए अध्याय को जन्म दें, ताकि हम महत्वपून सवालों पर गड़ाई आगे बढ़ा सकें और निश्यत नतीज़ पर पहुंच सकें, जाहिन, जाए भारा, जाए उत्राखन.